Good morning students, M.Com semester 4 and no subject. Yes, today is just an introduction of your all, sub all subjects that you are going to face in your last semester of M.Com. आपका M.Com का लास्ट सेमेस्टर शुरू होने वाला है। Very very important year, you have to start with, जिसे कहते हैं कि बहुत ही इनिशियल स्टेज से ही आपको एक एक सब्जेक्ट को पकड़ के चलना पड़ेगा। अ, एक और चीज़ भी मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि M.Com सेमेस्टर 4 में आप सिर्फ सेमेस्टर 4 को पढ़ने के अलावा आपको फ्यूचर में जिस दिशा में जाना है, जिस डायरेक्शन को आपको चूज़ करना है, जिस जगह में आपको अपनी, अपने लिए कोई एक नाम कमाना है, जो भी आप करना चाहते हैं, make it very clear dear, make it very clear. ये आप ये कह सकते हैं कि आप एक, एक व्हीकल में बैठे हैं, एक बस में बैठे हैं, आपको अपने के डेस्टिनेशन पर जाना है और डेस्टिनेशन का लास्ट स्टॉप आने से पहले जब हम अपनी जगह पर से खड़े होते हैं उतरने के लिए, वो वाला सीन है आपका। जिन बच्चों को ये पता ही है कि उनको क्या करना है, जिन बच-, जो बच्चे ये जानते ही है कि उनका डायरेक्शन क्या है, जो बच्चे थोड़ा बहुत ब्लर पिक्चर क्लियर नहीं है पर ब्लर पिक्चर है कि नहीं मैम थोड़ा बहुत अंदाज़ा है कि ऐसा कुछ करेंगे, तो वो धीरे-धीरे करके उस ब्लरनेस को हटा दीजिए और क्लैरिटी लाइए। देखिए, it's a time for कि जब हम ये बात कर रहे हैं कि आपके सब्जेक्ट कौन-कौन से होने चाहिए, कौन-कौन सी बुक लानी चाहिए, तो ये चीज़ आपने ही मुझे मोटिवेट किया है ये बोलने के लिए, ये वीडियो बनाने के लिए कि it's not only about subject and which books you want to buy और you have to read. Yes, definitely you have to go for that, but before that students please decide very clearly कि आपको क्या करना है। आपको फ्यूचर में M.Com सेमेस्टर 4, अगर आप सिर्फ M.Com की ही पढ़ाई कर रहे हैं, उसके अलावा आपके पास और कोई स्किल नहीं है, उसके अलावा आपके पास और कोई नॉलेज नहीं है किसी और काम का, या फिर आप कोई जॉब नहीं कर रहे हैं, या फिर आप कुछ भी नहीं कर रहे हो, जस्ट डूइंग M.Com, तो मेक श्योर कि आप बहुत अच्छे से M.Com कर रहे हैं, बहुत अच्छे से आपकी मास्टर डिग्री में आप रिजल्ट ला रहे हैं। जब मैं बात करूँ बहुत अच्छे से तो I, I am definitely tell you I am talking about distinction. Yes, I am not talking about first class. आप सब जानते हैं कि हम जिस, जिस टाइम में जी रहे हैं वहाँ पे फर्स्ट क्लास की कितनी वैल्यू है। डेफिनेटली uh, आप डिस्टिंक्शन से ऊपर कर रहे हैं तो मैं मानती हूँ कि चलो ठीक है, आप मास्टर्स कर रहे हैं और बहुत अच्छे से करें। लेकिन अगर आप फर्स्ट क्लास और डिस्टिंक्शन के साथ हैं या फर्स्ट क्लास के साथ हैं या फिर आप पास अच्छे से हो जा रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आपको सिर्फ M.Com नहीं करना चाहिए, आपको उसके साथ एक स्किल डेवलप करनी चाहिए, आपको उसके साथ कुछ एक्स्ट्रा जो रनिंग में जो जिसकी डिमांड है, जो मार्केट में अभी रिलेटेबल है, वो कोई कोर्स है, वो कुछ सीखना चाहिए। सो here मैं यहाँ पर आपको कौन से सब्जेक्ट हैं, आपके सब्जेक्ट के नाम, कौन सी बुक आपको लेनी चाहिए, किस तरह से आपको तैयारी करनी चाहिए, स्टार्ट करना चाहिए, वो तो मैं आपको बताती हूँ। लेकिन साथ में आप इस वीडियो के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में ये लिख के भेजेंगे कि मैम आपका नाम तो ऊपर दिखने ही वाला है। आप लिख के भेजेंगे कि मैं M.Com के साथ साथ ये कर रहा हूँ, या तो फिर मुझे ये चीज़ आती है, I am good in that. इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप वही चीज़ कुछ अच्छे से कर रहे हो जिसको प्रोफेशनली जिसे बोलते हैं। अब सपोज़ कोई बच्चा बहुत अच्छे से गाता हो तो आप वो भी लिख रहे हो मैम मैं वेरी गुड सिंगर, मैं बहुत अच्छा से गाता हूँ। या फिर आप स्पोर्ट्स में हैं तो आप वो बताइए। Point is that it's if it is only masters, if it is only M.Com, then go for it with distinction and more than distinction. लेकिन अगर आप डिस्टिंक्शन या उसके ऊपर नहीं हैं, आप कोशिश करके फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन तक बहुत मेहनत से पहुंच पाते हैं, तो मार्केट में जिस हिसाब से कंपटीशन चल रही है उस हिसाब से हमको अपने आप को प्रूव करना पड़ता है। You have to be competent to fight. लड़ने के लिए हमेशा हथियारों की ज़रूरत पड़ती है, और एक स्टूडेंट्स जो होता है उसके हथियार क्या होते हैं, तो वो स्टूडेंट्स के हथियार होते हैं उसकी क्वालिफिकेशन, उसकी स्किल, उसकी डिग्री, उसका नॉलेज, है ना। अगर आप पार्ट टाइम जॉब करते हैं ना अपनी पढ़ाई के साथ, वो भी आपका स्किल है, because you got, you are getting an experience. बहुत सारी कंपनीज होती है जो डिग्री के साथ साथ आपके थोड़े बहुत परसेंटेज कम होंगे या कुछ होगा ना तो वो अलाउ कर लेगी, because वो देखते हैं कि भैया दो साल से बच्चा काम कर रहा है। And if you have a two years of experience ना, it means a lot, it means a, it means a very good kind, kind of image और इम्प्रेशन ऑन your employer. तो ये आपके लिए बहुत अच्छा सीन है, बहुत अच्छा स्कोप है। So the point is that मैं अपना काम करूँगी, आपके M.Com SEM 4 में भी मैं आपके साथ ही हूँ, लेकिन आप अपने साथ कितने हैं वो मुझे बताएंगे। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए जो भी आप करना चाहते हैं, जो भी आपकी डायरेक्शन है। कोई ये बोलेगा कि मैं M.Com के बाद और M.Com के साथ में पिछले तीन साल से कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा हूँ, छः महीने से कर रहा हूँ, व्हाटएवर। तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करने के बाद आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जिस डेजिग्नेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, that is your direction, that is your destination, है ना। डेस्टिनेशन तो अभी बहुत दूर की बात है, लेकिन डेफिनेटली डायरेक्शन तो होना चाहिए, क्योंकि हमें, हमें सफ़र करना है, हमको ट्रैवलिंग करनी है, तो उसके लिए डायरेक्शन, एक मैप तो चाहिए ना। आजकल के बच्चे गूगल मैप से दुनिया के किसी भी कोने में पहुंच जाएंगे। तो आपकी स्टडी के लिए आपका मैप कौन सा है बताइए मुझे। चलिए अभी मैं आपको बता दूं जिसके लिए आप मुझसे बोल रहे हैं। मैं वीडियो बहुत शांति से बनाना चाहती थी, लेकिन मुझे लगता है कि आप बहुत जल्दी तैयारी करना चाहते हैं तो ठीक है, I am always with you, तो मैं फटाफट आपको बता भी देती हूँ। लेकिन आपका काम है कि आप मुझे बताएंगे कि आप इस चीज़ के अलावा, सेमेस्टर फोर के अलावा आपके साथ ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके फ्यूचर के लिए आपको हेल्प करेगी। चलिए अब हम हमारे सब्जेक्ट लिस्ट में आते हैं। सिर्फ चार सब्जेक्ट मेन एंड दो इंटरनेशनल अकाउंटिंग और मैनेजमेंट अकाउंटिंग के ऐसे, तो ideally you have a six subject. लेकिन जो ये ऐसे पेपर है आपके, वो इन दोनों के ही हैं, यानी अगर आप ये दोनों पढ़ते हैं तो आपका ऐसे अपने आप हो जाता है, तो इसको मैं अलग नहीं करती हूँ। ये चार सब्जेक्ट आपके मेन हैं, H R M, human resource management, taxation, international accounting and management accounting. अब बात करते हैं थ्योरी की एंड प्रैक्टिकल की, which is very important. तो this is purely theory H R M.
Taxation theory and practical, international accounting again theory and practical, and management accounting again theory and practical. Theory बहुत कम है, प्रैक्टिकल है। तो अगर हम मास्टर्स की बात करें, last semester of your master, theory portion equally है प्रैक्टिकल के। यस, आप ये नहीं बोल सकते कि मैम प्रैक्टिकल अच्छे से आ जाएगा तो हो जाएगा, नहीं। जैसे कि मैंने कहा इंटरनेशनल अकाउंटिंग में भी थियोरी खूब सारी है, एचआरएम में तो पूरा थियोरी है, टैक्सेशन में भी थियोरी अच्छी खासी है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग में प्रैक्टिकल भी है और थियोरी भी है, प्रैक्टिकल पोर्शन ज़्यादा है। So you have to very, you have to very much conscious about how to write the answers. Last semester paper set करने वाला, पेपर चेक करने वाला, दोनों ही ये जानते हैं कि आप लास्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं। ओके, तो ये एक है। अब बात है आपकी कि मैडम हमको कौन सी बुक खरीदनी चाहिए, ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है। यस, एचआरएम में अगर आप अभी तक मास्टर्स में या बीकॉम में अगर आप कुमार ही पढ़ते आए then go for Kumar, लेकिन अगर आपने सुधीर पढ़ी हुई है तो फिर गो फॉर सुधीर। यस, आप बोलेंगे मैम अच्छी कौन सी, ये बताने की जगह आप तो हमें बता रहे। देखो ये दोनों ही है मेरे पास, एचआरएम कुमार और एचआरएम सुधीर। अगर आप बरसों से सुधीर प्रकाशन की थियोरी पढ़ते हैं तो गो फॉर सुधीर, लेकिन अगर आप बरसों से कुमार पढ़ रहे हैं तो कुमार पढ़िए। इसकी वजह है कि लास्ट सेमेस्टर में आपको लैंग्वेज और जो लिखने का एक तरीका होता है हर एक का अलग-अलग होता है, पब्लिकेशन का आप जानते ही हैं। तो मैं नहीं चाहती हूँ कि आप लास्ट सेमेस्टर में चेंज करें, आप एचआरएम दोनों में पढ़ेंगे। जब मैं आपको उसके, आ, उसके बारे में जब आपको इम्पोर्टेंट वीडियो दूंगी और मुझे लगेगा कि कुछ चीज़ें सुधीर में अच्छी है तो वो मैं आपको बता दूंगी, ठीक है। टैक्सेशन की बात करें, डेफिनेटली सुधीर अगर अवेलेबल है मार्केट में तो सुधीर ही लाइए, क्योंकि प्रैक्टिकल और थियोरी के लिए। इंटरनेशनल अकाउंटिंग में अगर आप कुमार लाएंगे तो चलेगा, वजह यह है कि थियोरी पोर्शन बहुत ज़्यादा है, प्रैक्टिकल कम है, तो कुमार is okay. लेकिन जो बच्चे सुधीर में ही समझ पाते हैं तो सुधीर। मैनेजमेंट अकाउंटिंग सुधीर प्रकाशन, क्योंकि प्रैक्टिकल ज़्यादा है, सम्स वगैरह के लिए सुधीर सही रहेगी। तो यहाँ पर आपके पास दोनों में दो ऑप्शन है, यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, पर better go for Kumar in international accounting and taxation और मैनेजमेंट अकाउंटिंग के लिए सुधीर प्रकाशन चूज़ करिए। ये सेम फंडा अप्लाई होता है गुजराती मीडियम के बच्चों के लिए, जहाँ पर सुधीर की जगह उनके पास बी एस शाह का ऑप्शन होता है and sometime Sudhir is also available in Gujarati और कुमार प्रकाशन तो है ही, राइट। तो सबसे पहले आप खुद बताइए मुझे कि आपको थियोरी में अभी तक आपने जिस बुक में से पढ़ा है, यानी कि कुमार में से, तो don't go for Sudhir, and अगर सुधीर में से पढ़ा है तो don't go for Kumar, but for practical purpose go for Sudhir, right. तो I think आपको कौन सी बुक खरीदनी है वो आपको समझ में आ गया है। सेमेस्टर फोर इतना टफ नहीं है, लेकिन थ्योरी पोर्शन की वजह से बच्चों को काफ़ी लगता है कि ये बहुत लेंदी है, जैसे कि एचआरएम है, इंटरनेशनल है, टैक्सेशन है, राइट। तो तीन सब्जेक्ट आपके ऐसे हैं जो आपको लगेगा। मैनेजमेंट अकाउंटिंग प्रैक्टिकल की वजह से आपको फेवरेट, आपका फेवरेट हो जाता है। और प्रैक्टिकल में भी मैं बता दूं कैपिटल बजटिंग, हाँ थोड़ा बहुत अपडेशन के साथ।
तो management accounting is little bit of easier one, but this three required a very good attention of yours. Okay, तो बस इतना ही छोटा सा ही वीडियो बनाना था। वीडियो तो आपने कहा था कि हमें बताइए कि कौन सी बुक खरीदनी है, लेकिन मैंने ये वीडियो बन, बनाया है स्पेसिफिकली ये जानने के लिए कि आप क्या कर रहे हैं इसके अलावा, है ना। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धीरे धीरे आपके वीडियो आएंगे क्योंकि बाकी सेमेस्टर के एग्जाम है तो पहले उनके थोड़े वीडियो डाल देती हूँ। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then everyone, bye bye.